परिचय।
क्या तुम कुछ लिखोगी? हाँ, मुझे बताओ क्या लिखना है। तो लिखो, x एक संख्या है। X में स्वयं x गुणा करने पर जो संख्या हमें मिलेगी, मेरे पास ठीक उतनी ही किताबें हैं। ठीक है। अब तुम्हारे पास जो संख्या है वो x से दोगुनी है और हमारे मित्र के पास दो किताबें हैं। अब सभी किताबों की संख्या जोड़ लो और बताओ कि तुम्हें क्या व्यंजक मिला। रुको, मुझे कहीं लिखने दो। एक संख्या x है। यदि हम x में स्वयं x का गुणा करें तो हमें x वर्ग मिलता है, इसलिए हमारे पास x वर्ग किताबें हैं। आ, और मेरे पास जो संख्या है वो दो एक्स है और हमारे मित्र के पास दो किताबें हैं, ठीक? और इनके योग से हमें ये व्यंजक मिलेगा। क्या तुम जानती हो कि व्यंजक किसे कहते हैं? आ, नहीं, आ, लेकिन मुझे बहुत सुरुचिपूर्ण लग रहा है। ये प्रश्न एक बहुपद था। आओ मैं तुम्हें विस्तार से समझाती हूँ।
उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएँगे। एक चर राशि वाले बहुपद लिखना, बहुपदों के गुणों की व्याख्या करना, बहुपदों में शून्यों की संख्या लिखना, शेषफल प्रमेय की व्याख्या करना, बहुपदों का गुणनखंड करना, बीजीय सर्वसमिकाओं को लिखना और बहुपदों से संबंधित प्रश्नों को हल करना। एक चर राशि वाले बहुपद। एक बहुपद केवल जोड़े, घटाए या गुणा किया जा सकने वाले पदों से बनता है। एक बहुपद ऐसा दिखता है। बहुपद बहु और पद से मिलकर बना है, जिसका मतलब है कई पद। एक बहुपद में निम्नलिखित हो सकते हैं। अचर राशि जैसे तीन, घटा बीस या एक बटे दो। चर राशि जैसे x और y। घातांक जैसे y वर्ग में दो, लेकिन सिर्फ़ शून्य, एक, दो, तीन इत्यादि।
एक चर राशि में बहुपद वह बहुपद होता है जिसके व्यंजक में सिर्फ़ एक चर राशि होगी, जैसे दो एक्स वर्ग जमा एक्स, वाई की घात तीन जमा वाई जमा एक इत्यादि। परिभाषाएँ। पद बहुपद y वर्ग जमा चार वाई बहुपद में y वर्ग और चार वाई इसके पद हैं। बहुपद ठीक ऐसे ही तीन एक्स का वर्ग जमा दो एक्स जमा आठ में तीन पद तीन एक्स वर्ग दो एक्स और आठ हैं। गुणांक। किसी भी चर राशि के ठीक पहले आने वाली संख्या उसका गुणांक होती है। उदाहरणार्थ दो एक्स में दो गुणांक है। बहुपद में बहु का तात्पर्य कई से है। हालाँकि छोटे बहुपदों के अपने भिन्न नाम हो सकते हैं। किसी एक पद के बहुपद, जैसे 2x या 4x वर्ग को एक पद भी कहा जा सकता है। दो पदों वाले बहुपद, जैसे 2x जमा y या x वर्ग घटा चार को द्विपद भी कहा जा सकता है। तीन पदों वाले बहुपद, जैसे 2x जमा y जमा z या x की घात चार जमा चार एक्स वर्ग घटा चार को त्रिपद भी कहा जा सकता है। अंश। बहुपद के किसी भी व्यंजक के सबसे बड़े घातांक को उस बहुपद का अंश कहते हैं। किसी भी बहुपद का अंश जानने के लिए आपको उसका सबसे बड़ा घातांक निकालना होगा। चलिए अगली स्क्रीन में बहुपद का घातांक निकालना सीखते हैं। उदाहरण, चार एक्स वर्ग जमा छह एक्स जमा पांच। इस बहुपद के तीन पद हैं। पहला चार एक्स वर्ग है, दूसरा छह एक्स और तीसरा पांच है। पहले पद का घातांक दो है, दूसरे पद का घातांक एक है, क्योंकि छह एक्स बराबर छह एक्स की घात एक है। तीसरे पद का घातांक शून्य है, क्योंकि पांच बराबर पांच एक्स की घातांक शून्य है।
और किसी भी चर अचर राशि का घातांक यदि शून्य है तो वह राशि हमेशा एक के बराबर होगी। इस प्रकार पाँच एक्स की घातांक शून्य बराबर पाँच गुणा x की घातांक शून्य बराबर पाँच गुणा एक बराबर पाँच। क्योंकि सबसे बड़ा घातांक दो है, इसलिए चार एक्स वर्ग जमा छह एक्स जमा पाँच का अंश दो होगा। बहुपद का अंश। वह बहुपद जिसका अंश एक हो, रेखीय बहुपद कहलाता है। इसका सामान्य स्वरूप ax जमा b है, जहाँ a और b अचर राशियाँ हैं और a शून्य के बराबर नहीं है। वह बहुपद जिसका अंश दो हो, वर्गीय बहुपद कहलाता है। इसका सामान्य स्वरूप ax वर्ग जमा bx जमा c है, जहाँ a, b और c अचर राशियाँ हैं और a शून्य के बराबर नहीं है। वह बहुपद जिसका अंश तीन हो, त्रिघातीय बहुपद कहलाता है। इसका सामान्य स्वरूप ax की घात तीन जमा bx वर्ग जमा cx जमा d है, जहाँ a, b, c और d अचर राशियाँ हैं और a शून्य के बराबर नहीं है। यदि किसी बहुपद में सभी अचर राशियाँ शून्य हैं, अर्थात a शून्य बराबर a एक बराबर a दो बराबर a तीन बराबर इत्यादि बराबर a n बराबर शून्य तो वह बहुपद शून्य बहुपद कहलाता है। शून्य बहुपद को शून्य से दर्शाते हैं। शून्य बहुपद का अंश परिभाषित नहीं है। बहुपद के शून्य। बहुपदों की चर राशियों के आधार पर हम उन्हें p, x, q x, p y आदि तरह से दिखाते हैं। उदाहरणार्थ p y बराबर y की घात तीन जमा y जमा एक। आर वाई बराबर दो घटा y घटा y वर्ग जमा छह y की घात पाँच। अब इस बहुपद को देखें। क्यू वाई बराबर दो वाई की घात तीन घटा पाँच वाई वर्ग जमा तीन वाई घटा छह।
यदि हम y का मान एक रख दें तो हमें यह प्राप्त होगा, जो दो घटा पाँच जमा तीन घटा छह यानी घटा छह के बराबर होगा। इसलिए y बराबर एक रखने पर q y का मान घटा छह होगा। अब हमें py बराबर y जमा एक को हल करना चाहिए। Y का मान एक रखने पर हमें p बराबर दो प्राप्त होगा। अब y का मान ऋण एक रखने पर हमें p ऋण एक बराबर ऋण एक जमा एक मिलता है, जो शून्य के बराबर है। चूँकि p घटा एक बराबर शून्य है, इसलिए हम कह सकते हैं कि बहुपद py का शून्य घटा एक है। बहुपदों के शून्य को बहुपदों का मूल भी कहते हैं। एक अशून्य अचर बहुपद का कोई शून्य नहीं होता। एक रेखीय बहुपद का केवल एक शून्य होता है। उदाहरण, देखिए और बताइए कि घटा चार और चार बहुपद x घटा चार के शून्य हैं या नहीं। हल, माना कि px बराबर x घटा चार घटा चार के मान को प्रतिस्थापित करने पर हमें p घटा चार बराबर घटा चार घटा चार बराबर घटा आठ मिलता है। चार के मान को प्रतिस्थापित करने पर हमें p चार बराबर चार घटा चार बराबर शून्य मिलता है। हम देख चुके हैं कि p घटा चार बराबर घटा आठ और p चार बराबर शून्य है। इसलिए चार तो x घटा चार का शून्य है, लेकिन घटा चार नहीं है। चलिए अब हम बहुपद q u बराबर दो u जमा एक का शून्य निकालते हैं। हल। किसी भी बहुपद का शून्य निकालना किसी समीकरण को हल करने जैसा ही है, इसलिए हम px बराबर शून्य को हल करेंगे। इसलिए दो u जमा एक बराबर शून्य हमें u बराबर घटा एक बटा दो यह परिणाम देता है। इसलिए घटा एक बटा दो बहुपद दो u जमा एक का शून्य है।
शेषफल प्रमेय। अंक गणित में हम कैसे भाग देते थे, यह हमें याद है। उदाहरणार्थ, सात को दो से भाग देने पर तीन आता है और शेषफल एक बचता है। भाग के प्रत्येक हिस्से का एक नाम है। भाज्य, भाजक, भागफल, शेषफल। इसे इस रूप में भी लिखा जा सकता है। भाज्य बराबर भाजक गुणा भागफल जमा शेषफल। ठीक इसी तरह हम बहुपदों को भी विभाजित कर सकते हैं। उदाहरणार्थ पांच एक्स की घात तीन जमा एक्स वर्ग जमा एक्स बटे एक्स। जहां हम मान लेते हैं कि x बराबर पांच एक्स वर्ग जमा x जमा एक, पांच एक्स की घात तीन जमा एक्स वर्ग जमा x के गुणनखंड हैं और पांच एक्स की घात तीन जमा एक्स वर्ग जमा x, पांच एक्स वर्ग जमा x जमा एक और x का गुणज है। अब देखते हैं कि शेषफल प्रमेय क्या कहता है। माना कि px ऐसा बहुपद है जिसका अंश एक या उससे बड़ा है। माना a कोई वास्तविक संख्या है। यदि p x में रेखीय बहुपद x घटा a से भाग दिया जाए तो शेषफल pa बचता है। हम इसे ही शेषफल प्रमेय कहते हैं। उदाहरण, px में qx से भाग दीजिए, जहां px बराबर x की घात तीन घटा छह एक्स वर्ग जमा ग्यारह एक्स घटा छह और qx बराबर x घटा एक है। हम इसे इस तरह भी लिख सकते हैं। अगले चरण में बहुपद के पहले पद में सबसे अधिक घातांक वाला पद पहला पद होगा। गुणांक के x वाले हिस्से से भाग देना होगा। इस स्थिति में x की घात तीन में x से भाग देने पर x वर्ग मिलेगा, जिसे आप भाग चिन्ह के शीर्ष पर लिखेंगे। अगले चरण में आप उस पद को भाजक से गुणा करेंगे जो आपने भाग चिन्ह के शीर्ष पर लिखा है। इस स्थिति में आप घन x घटा वर्ग x पाने के लिए x घटा एक का वर्ग x से गुणन करेंगे। इसके बाद इसे विभाजन पंक्ति के अंतर्गत घटाएंगे।
घटाने से आप उस पद से छुटकारा पा जाएँगे जिसका घातांक सबसे अधिक होगा, जिससे बहुपद का आकार छोटा हो जाएगा और जो एक शेषफल होगा। अब हमारे पास एक नया बहुपद है जिसके लिए हम दूसरा चरण दोहराएँगे। इस उदाहरण में हम 5x वर्ग में x से भाग देंगे और परिणाम घटा 5x को उस पद के साथ जोड़ देंगे जो पहले से भाग चिन्ह के शीर्ष पर है। अब हम तीसरे चरण को दोहराएँगे। अभी जो परिणाम भाग चिन्ह के शीर्ष पर है, जो हमें जोड़ने के बाद मिला है, उसमें हम पूरे भाजक से गुणा करेंगे और फिर बहुपद को भाग देने के बाद जो हमें मिला है, उसे गुणनफल में से घटा देंगे। अब भाग चिन्ह में हमारे पास एक नया बहुपद है। जैसा कि आप पहले ही अनुमान लगा चुके होंगे कि बहुपद के पहले पद को हम भाजक के x हिस्से से विभाजित करके दूसरे चरण को दोहराएँगे। अब जो भी भागफल आएगा, उसे भाग चिन्ह पर पहले से ही स्थित परिणाम के साथ जोड़ दीजिए। अब हम सबसे आखिर में जोड़े गए पद में पूरे भाजक से गुणा करेंगे और फिर विभाजित बहुपद में से प्राप्त परिणाम को घटा देंगे। एक नया बहुपद प्राप्त करने के लिए घटाने वाला चरण दोहराएँगे। यहाँ प्राप्त शेष फल शून्य है क्योंकि हम px को गुणक x ऋण एक से पूरी तरह विभाजित कर चुके हैं। यदि आप इस चरण तक पहुँच चुके हैं तो आपको परिणाम मिल चुका है, क्योंकि किसी में भी शून्य से भाग देने पर हमें शून्य ही मिलेगा। दो एक्स की घात चार जमा x की घात तीन घटा x वर्ग जमा x जमा तीन में x घटा एक से भाग देने पर शेषफल क्या होगा? हल। यहाँ px बराबर दो एक्स की घात चार जमा x की घात तीन घटा x वर्ग जमा x जमा तीन और x घटा एक का शून्य एक है। इसलिए p एक बराबर दो एक की घात चार जमा एक की घात तीन घटा एक वर्ग जमा एक जमा तीन बराबर छह। इसलिए शेषफल प्रमेय के अनुसार दो एक्स की घात चार जमा x की घात तीन घटा x वर्ग जमा x जमा तीन में x घटा एक से भाग देने पर शेषफल छह होगा।
बहुपद का गुणनखंड। गुणनफल प्रमेय। यदि px एक बहुपद है, जिसका अंश n बड़ा है एक से, जहाँ n बराबर एक है, और a कोई भी वास्तविक संख्या है तो यदि p a बराबर शून्य है तो x घटा a px का एक गुणनफल होगा, और यदि x घटा a px का गुणनफल है तो pa बराबर शून्य होगा। गुणनफल के उदाहरण। उदाहरण, बहुपद 2x का वर्ग घटा 5x जमा तीन का गुणनखंड कीजिए। हल, माना f x बराबर 2x वर्ग घटा 5x जमा तीन है। चलिए प्रयत्न और त्रुटि विधि द्वारा x बराबर एक की जांच करते हैं। इसलिए f एक बराबर दो एक का वर्ग घटा पाँच एक जमा तीन बराबर दो घटा पाँच जमा तीन बराबर शून्य। गुणनफल प्रमेय के अनुसार यदि f एक बराबर शून्य है तो x घटा एक बहुपद fx का गुणनखंड होगा। इसलिए x घटा एक दिए गए बहुपद का गुणनखंड होगा। दिए गए बहुपद में x घटा एक से भाग देने पर हमें 2x घटा तीन मिलता है। इसलिए दिए गए बहुपद के गुणनखंड x घटा एक और 2x घटा तीन होंगे। बीजगणितीय चिन्ह। यहाँ कुछ बीजगणितीय चिन्ह हैं, हम जिन्हें पहचानना सीखेंगे। उदाहरण, सीधा सीधा गुणा किए बिना एक शून्य सात गुणा एक शून्य चार का मान बताइए। हल, समीकरण की गणना करके हल करने पर हमें एक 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 दो आठ प्राप्त होगा।
क्या आप जानते हैं? बहुपदीय गुणनखंड के वास्तविक शून्यों की संख्या बहुपद के अंश से अधिक नहीं होती। एक बहुपद के वास्तविक शून्यों की संख्या उस बहुपद के अंश के बराबर या अंश से दो के गुणनफल में कम की संख्या के बराबर होगी। इसलिए छह अंश के बहुपद के वास्तविक शून्यों की संख्या छह, चार, दो या शून्य होगी तथा पाँच अंश के बहुपद के वास्तविक शून्यों की संख्या पाँच, तीन या एक होगी। विषम अंश के सभी बहुपदों का कम से कम एक वास्तविक शून्य होता है। यह तथ्य ऊपर कही गई बातों के आधार पर निकला है। किसी बहुपद का सबसे बड़ा अंश टर्निंग पॉइंट्स कम से कम एक अधिक होना चाहिए। सारांश। आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएँ। एक बहुपद px एक चर राशि x में x रूपों में एक बीजीय अभिव्यक्ति है। Px बराबर a n x n जमा a n घटा एक x की घात n घटा एक जमा इत्यादि जमा a दो x वर्ग जमा a एक x जमा a शून्य, जहाँ a शून्य, a एक, a दो इत्यादि। A n अचर राशियाँ हैं और a n जो बराबर नहीं है शून्य के। एक पद के बहुपद को एक पद कहते हैं। दो पदों के बहुपद को द्विपद कहते हैं। तीन पदों के बहुपद को त्रिपद कहते हैं। एक अंश के बहुपद को रेखीय बहुपद कहते हैं। दो अंश के बहुपद को वर्गीय बहुपद कहते हैं। तीन अंशों के बहुपद को त्रिघातीय बहुपद कहते हैं। यदि पी ए बराबर शून्य है तो एक वास्तविक संख्या a एक बहुपद पी एक्स का शून्य होगी। इस स्थिति में a समीकरण पी एक्स बराबर शून्य का मूल कहा जाता है। एक चर राशि वाले हर रेखीय बहुपद का एक विशिष्ट शून्य होता है। एक अचर राशि जो शून्य नहीं है, इसके बहुपद का कोई शून्य नहीं होता और हर वास्तविक संख्या का शून्य बहुपद का एक शून्य है।
शेषफल प्रमेय। Px कोई बहुपद है जिसका अंश एक या उससे बड़ी कोई भी वास्तविक संख्या है। यदि px में रेखीय बहुपद x घटा a से भाग दिया जाए तो शेषफल pa बचता है। गुणनफल प्रमेय। यदि pa बराबर शून्य है तो x घटा a px का एक गुणनफल होगा और x घटा a px का गुणनफल है तो pa बराबर शून्य होगा।